मौसम विभाग के अनुसार दक्षिणी पश्चिमी मानसून के यहाँ से और पीछे हटने के लिए परिस्थितियाँ अनुकूल होती जा रही हैं। अगले दो से तीन दिनों के दौरान उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ और हिस्से, इससे सटे मध्य प्रदेश सहित मध्य भारत के कुछ हिस्से से मानसून की वापसी की संभावना है। वहीं आगामी 48 घंटों के दौरान पूर्वी मध्य प्रदेश में कहीं कहीं बारिश के साथ आकाशीय बिजली की भी संभावना जताई गई है। उनतीस सितंबर तक पश्चिमी मध्य प्रदेश में छुटपुट वर्षा की संभावना है और 30 सितंबर 2022 से पश्चिमी मध्य प्रदेश शुष्क होने की भी संभावना लगाई जा रही है। वहीं 1 अक्टूबर 2022 के आसपास मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों से मानसून वापसी की भी संभावना है। वहीं राजस्थान में मानसून विदाई की ओर बढ़ चला है। 5 अक्टूबर तक मानसून के पूरे प्रदेश से विदा होने की संभावना है। फिलहाल प्रदेश की स्थिति को देखा जाए तो अब बारिश का दौर लगभग सभी जिलों में थम गया है। वहीं तापमान में भी बढ़ोतरी होती दिखाई दे रही है। मौसम के जानकारों के अनुसार विदाई से पहले भी बारिश होने के आसार जताए गए हैं। ऐसे में राज्य के छह जिलों में भारी बारिश हो सकती है। राजस्थान में इस साल पाँच सौ बानवे दशमलव छह एम एम बारिश हुई है। इस सीजन सामान्य से सैंतीस फीसदी बारिश देखने को मिली है। राजस्थान में आने वाले दिनों की बात करें तो तीन चार दिन पूर्वी राजस्थान में केवल कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम दर दर्जे की बारिश होने की संभावना है। उधर हरियाणा, पंजाब, दिल्ली में अक्टूबर के शुरुआत में मानसून की विदाई हो जाएगी और इसके साथ ही जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से भी मानसून विदा होगा। हालाँकि विदाई 20 सितंबर को पश्चिमी राजस्थान से शुरू हो चुकी थी, लेकिन पहले दिन मानसून जहाँ से विदा हुआ, छह दिन वहीं ठहरा रहा। मौसम विभाग के मुताबिक 30 सितंबर तक बारिश की काउंटिंग होगी। Bureau report, market times TV.